हेलो एवरीवन एडिलेड का मौसम चेक करो पहले। मेरी हर एक वीडियो मौसम चेक से स्टार्ट होती है एक्चुअली में। क्या करें, ऑस्ट्रेलिया का मौसम ही इतना अच्छा है, दिखाना बनता है मेरा। आज का टॉपिक ना इंटरेस्टिंग भी है और आपका फ्यूचर भी उससे संवर सकता है। सनसेट हो रहा है, बहुत अच्छा मौसम है, घूम कर आया हूँ अभी, बीच पे गए थे। जब फैमिली के साथ बीच पे जाते हैं तो कई बार ना वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता। आपने देखा होगा कि मैंने काफ़ी वीडियोस कम कर दी हैं। रीज़न क्या है? स्केड्यूल इतना बिज़ी है, बहुत से काम होते हैं। सबसे पहले बात कि INDIA में तो हमारे घर में हमने काम वाली बाई लगाई होती है, घर वाले होते हैं, हाथ में अपने काम में हाथ बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको सारे काम खुद करने पड़ते हैं। एक छोटा सा सामान लेने के लिए मैं कहता हूँ घर में अगर आटा ख़त्म हो जाए तो आप फटाफट एक्टिवा एक्टिवा उठाई और अपनी गली नुक्कड़ से आटे को लिया और ले आए। लेकिन यहाँ पर अगर आपको जाना पड़ जाए, आधा पौना घंटा वेस्ट है। रीज़न क्या है? गाड़ी निकाल लो, दूर दूर दुकानें हैं। हालांकि मेरे बैक साइड के ऊपर ही इंडियन स्टोर है, लेकिन फिर भी 20 से 25 मिनट से आधा घंटा बेकार। और कई बार ऐसा सिचुएशन होता है, सारे बिजी होते हैं और आपको जाना पड़ता है। ये एक डिसएडवांटेज है ऑस्ट्रेलिया में कि यार हम सारे इकट्ठे मिलके नहीं रह सकते। अगर इकट्ठे मिलके रहते हैं तो काफ़ी टाइम सेव हो सकता है, काफ़ी। और कई लोग ऐसा करते हैं जो रिश्तेदार हैं इकट्ठे रह लेते हैं और काम में हाथ बटा लेते हैं, जिससे बहुत तसल्ली होती है और टाइम सेव हो जाता है और आपस में प्यार बना रहता है। और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में ना पता नहीं लगता कि हम बाहर आए हैं। गाइस, आज का जो मुद्दा है वो है इन्वेस्टमेंट का। हालांकि मैं इसमें एक्सपर्ट नहीं हूँ, एक ऐसी इन्वेस्टमेंट मैं बताने वाला हूँ, अपने एक्सपीरियंस से कहता हूँ, जो कभी आपको ना घाटा नहीं देगी, हमेशा बेनिफिट ही देगी अगर आपको आप उसको अच्छे ढंग से करोगे। मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँगा। लास्ट वीडियो में बात की थी कि गोल्ड के अंदर, प्रॉपर्टी के अंदर अगर आप INVEST करते हो क्या वो सही रहेगा या नहीं रहेगा। लेकिन अब मैं आपको एक ऐसी इन्वेस्टमेंट बताने वाला हूँ जो आप कहीं पर भी चले जाओ वो इन्वेस्टमेंट आपको बेनिफिट करेगी करेगी और आपके साथ ही जाएगी। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होगी और ये काफ़ी फ़ायदेमंद भी है। देखो, मैं इन्वेस्टमेंट कर, करने की बात कर रहा हूँ अपने आप के ऊपर। अपने आप के ऊपर कैसे INVEST कर सकते हो, जितने स्किल्स आप ले सकते हो उतने लेकर आइए। यकीन मानो जहाँ जहाँ आप जाओगे वहाँ वहाँ आपकी स्किल्स आपके साथ में जाएगी। लोग INVEST करते हैं गोल्ड के ऊपर, एकेडमिक के ऊपर, प्रॉपर्टी के ऊपर, मतलब हीरे जवाहरात के ऊपर अपना अपना नज़रिया होता है। इस वीडियो के अंदर मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ जिनके पास बहुत पैसा है। मैं मिडल मिडल लेवल जो है, जैसे मेरे जैसे लोग हैं, वो आगे जाके कुछ करना चाहते हैं ज़िंदगी में अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हैं, ऑस्ट्रेलिया आने के बाद अच्छी लाइफ जीना चाहते हैं, या कहीं पर भी आप बैठे हो अच्छी लाइफ जीना चाहते ऊपर की गई इन्वेस्टमेंट कभी भी बेकार नहीं जाती। अगर आप ऑस्ट्रेलिया में आओगे, आपको मैं एक रियलिटी बता देता हूँ। अगर आप जॉब कर रहे हो, अगर आप प्रोफेशनल जॉब कर रहे हो, आपको साथ साथ में कोर्सेज भी कर लेने चाहिए। रीज़न क्या है, यहाँ पर लोग कभी भी पढ़ाई को छोड़ते नहीं हैं, ख़ास तौर के ऊपर जो IT professionals होते हैं। मैं एक डॉक्टर के पास गया, जीपी जनरल प्रैक्टिशनर जिसको हम कहते हैं, उसके पास गया, वो पाकिस्तान से थे। मैंने उनसे पूछा कि आपने यहाँ पर आकर स्टडी की है और कौन सी स्टडी की है, वहाँ से क्या करके आए थे? वो कहते हैं कि मैंने एमबीबीएस की, यहाँ पर आकर मैंने स्टडी की और अभी तक मेरी स्टडी चल रही है। यहाँ पर अगर आप अपने आप को अपडेट नहीं करोगे, बहुत पीछे रह जाओगे आप। अगर आपने जॉब करनी है या कोई भी बिजनेस करना है, अपने ऊपर इन्वेस्ट किया हुआ पैसा कभी भी बेकार नहीं जाता, ये अपने दिमाग में डाल लो। कहीं ना कहीं पर आपको इसका बेनिफिट होगा ही होगा। एक एग्जाम्पल के तौर के ऊपर, चाहे आपका आईटी फील्ड नहीं है, आपने डिजिटल मार्केटिंग जो है सीख कर आ गए और यहाँ पर आकर आप अपना काम खोल सकते हो, या इन फ्यूचर में जाकर अगर आपको इसकी ज़रूरत पड़े आपको वो बेनिफिट देगी ही देगी। सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट अगर आप अपने ऊपर करोगे तो आपको बेनिफिट रहेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी इन्वेस्टमेंट आपके साथ में जाएगी और ये आपके दिमाग में चली गई है। ऑस्ट्रेलिया में जब भी आपने रहना है, जॉब करनी है, याद रखना कभी भी ये सोचना मत कि मुझे अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने आगे बढ़ना है, अपनी सैलरी को आगे बढ़ाना है, तो काइंडली यहाँ पर जो छोटे-छोटे कोर्सेज़ हैं ज़रूर करते रहिए। रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पर सारा अप टू डेट रखना अपने आप को बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये कहोगे कि जैसे एक एग्जांपल के तौर के ऊपर कि यहाँ पर एक सिक्योरिटी का कोर्स किया किसी ने, लेकिन सिक्योरिटी का कोर्स करने के बावजूद उसने तीन चार और सर्टिफिकेशन भी हासिल कर लिए, जैसे कि सपोर्ट वर्कर का कर लिया, इंडिविजुअल सपोर्ट वर्कर का कर लिया और चाइल्ड केयर का कर लिया, एंड इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड का कर लिया, और बहुत छोटे छोटे कोर्सेज होते हैं जो आप साइड बाय साइड कर सकते हो। ये इन्वेस्टमेंट है। कल को अगर मान लीजिए आपको मंडे टू फ्राइडे आप अपनी फील्ड में जॉब कर रहे हो, सैटरडे फ्री हो, खास तौर के ऊपर जो स्टूडेंट लोग हैं यहाँ पर फ्री होते हैं, उनका देखो घर वाले तो होते नहीं है, फैमिली वालों के साथ क्या होता है कि फैमिली भी देखनी पड़ती है, और स्टूडेंट लोगों के लिए ये एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। अब एक और बात आती है कि आप INDIA से कौन सी चीज़ सीख कर आएँ। यकीन मानो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आप INDIA SE जैसे कि डोमिनोज़ में जॉब कर ली, हम वहाँ पर मानते कम हैं यार, डोमिनोज़ में जॉब करते हैं हम, आ, मिस्त्री का काम करते हैं, तरखान हैं हम, कारपेंटर हैं, और मैं प्लम्बर नहीं बन सकता हूँ। यकीन मानो यहाँ पर ट्रेडी काम का बहुत वैल्यू है। अगर आपके पास इसका गुण है तो आपको यहाँ पर अच्छे से नौकरी मिल सकती है। मतलब ये कहने का है, ऐसे आप मल्टी टैलेंटेड बनकर आओ INDIA SE ही, ताकि किसी एक फील्ड पे जॉब ना मिले, कहीं दूसरी में मिल जाए। हम ना परहेज करते हैं कि यार मैं मिस्त्री का काम नहीं सीखूंगा, मैं ब्रिक लेयर का काम नहीं सीखने वाला, मैं क्यों करूं प्लम्बिंग। यहाँ पर जिसकी वैल्यू है ना, मुझसे, मुझसे पूछो, मेरा, मैं देखता हूँ। और एक घर आने के ही कम से कम सौ, डेढ़ सौ, दो सौ डॉलर ले, ले, ले जाते हैं और आधा घंटा तक ही काम करते हैं, आधा पौना घंटा ही। तो खुद हिसाब लगाओ कि आपको क्या सीखना चाहिए INDIA SE। अपनी होम कंट्री से सर्टिफिकेशंस लेकर आओ, जैसे बरिस्ता वालों का आता ना, कॉफ़ी वालों का आता सर्टिफिकेशन, वो करो। घर में बैठे हो ना, सिर्फ वीडियो देख के टाइम पास कर रहे हो, और आप अगर ऑस्ट्रेलिया आना चाहते हो तो टाइम पास क्यों कर रहे हो? आपको कुछ ना कुछ तो सीखना चाहिए ना। जितनी देर तक आपका वीज़ा नहीं आता या आपके पास टाइम है तो आप ज़रूर इसके ऊपर INVEST करिए। तो सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट जो होती है ना, वो अपने ऊपर होती है इन्वेस्टमेंट। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। कुछ और पूछना चाहते हो नीचे कमेंट कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।